हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। मैं हूं आपकी अपनी नैन्सी मैम हिंदी क्लास के साथ। ठीक है बच्चों, तो आज हम लोग सहज हिंदी रचना से कुछ पढ़ेंगे। ठीक है, मैं आपको बताऊंगी और इसी से रिलेटेड आपके M.C.Q क्वेश्चन भी तैयार होते हैं। ठीक है, तो सहज हिंदी रचना प्रवेश जो आपके पास बुक है आप उसको ओपन कर लो, मैं आपको बताती हूँ। ठीक है, जहां पर लिखा है हिंदी वर्णमाला। ठीक है, यानी कि हिंदी अल्फाबेट। आपके पेज नंबर आपको यहाँ पर नीचे में डाउन साइड से आपको बॉटम में यहाँ लिखी हुई है पेज नंबर नाइन, आपको दिख रही है पेज नंबर नाइन। तो ये पेज नंबर नाइन आप ओपन कीजिएगा। ठीक है, और वहां से आपको ये क्या है, हिंदी वर्णमाला पढ़नी है। एक बार मैं आपको बताऊंगी, मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी से क्वेश्चन आपको बन रहे हैं M.C.Q क्वेश्चन में। ठीक है, तो आओ पूरी वर्णमाला पुनः पढ़े, यानी कि दोबारा, पुनः मतलब दोबारा हमको पढ़ना है वर्णमाला। तो आपको बताया गया था कि अ से आहा तक आपको स्वर बोला जाता है। ठीक है, ये मैं कई बार बताई हूँ, एक्टिविटी के रूप में भी आपको बताई हूँ, तो आपको अच्छे से याद हो गया होगा कि अ, आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, आई, ओ, औ, अंग, अह, ये क्या है यहाँ तक आपके स्वर है। ठीक है, व्यंजन में क्या है आपको, जिसको इंग्लिश में कॉन्स्टेंट भी बोला जाता है, और स्वर को वॉवेल्स बोलते हैं। आप इंग्लिश में वॉवेल्स भी पढ़ रहे हो, ठीक है, जो फोनिक वर्ड्स के रूप में आप पढ़ रहे हो, तो हिंदी में इसको बोलते हैं स्वर। और यहाँ पर है व्यंजन यानी कि कॉन्स्टेंट्स। ठीक है, अब इसमें कॉन्स्टेंट्स कहाँ से स्टार्ट होता है आपके क से, क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, न, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, स, ह। यहां तक हो गया आपके व्यंजन। यहां तक क्या हो गया, व्यंजन। अब आपको एक चीज और था जो आप पढ़े थे, अक्षर त्र ज्ञ श्र, ठीक है, ये है अड़ा और ये है ढ। ये भी आपने अलग सा देखा था, यहां से स्र से लेकर के आपने कहां तक देखा था, ढ तक देखा था। तो ये अक्षा जो है वो संयुक्ताक्षर वर्ड है, ठीक है, यानी कि ज्वाइंट लेटर है। ये अक्षा यानी कि अकेले नहीं बनता, इसमें क और श मिलकर के अक्षा बनता है। ठीक है, त्र कैसे बनता है, त और र के साथ मिलकर के त्र बनता है।
ज्ञा कैसे बनता है? ज और या को करेंगे तो क्या बनेगा? ज्ञा। तो ये क्या हो गया? संयुक्त। संयुक्त का मतलब होता है कोई भी मिलना, संयुक्त होना, यानी कि कोई भी दो चीज, ठीक है, आपके साथ मिलते हैं, कोई भी दो या मोर देन वन, यानी कि एक से ज्यादा कोई भी चीज आपके वर्ड्स में जब आपको एक साथ आपको ज्वाइंट होते हैं, मिल के बनते हैं, कुछ नए वर्ड बनते हैं, तो उसको क्या बोला जाता है? संयुक्ताक्षर हिंदी में। इंग्लिश में बोलते हैं ज्वाइंट लेटर्स, यानी कि अक्षर को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? लेटर्स। ज्वाइंट करना मतलब ज्वाइन करना, जैसे जोड़ना, ठीक है, जोड़कर पढ़ते हो ना आप, अलग से पढ़ते हो क म ल, तीनों को जोड़ते हो तो क्या बनता है? कमल बना ना। वैसे ही यहाँ पर दो अक्षर को जोड़ करके क्या बन गया आपके? अक्षा। दो अलग अलग अक्षर जोड़ के क्या बना? त्र। ग और य बन के क्या बना? ज्ञा, ठीक है। वैसे ही वैसे ही क्या है, श और र बन के बना श्र, ठीक है, ये क्या बना? अड़ा, ठीक है। और आपके ये क्या बना है? ढ। तो ये आपके क्या है? संयुक्ताक्षर। तो आपको संयुक्ताक्षर कितने वर्ड हो गए हैं? तो ये आपके हो गए अन्य वर्ण, ठीक है। ये कौन सा वर्ण हो गया? अन्य वर्ण, जो कि ज्ञा तक तो आपको करना ही था, ठीक है, ज्ञा तक करना था, लेकिन स्र तक आपको ज्वाइंट लेटर में आ गया, क्योंकि श और र श्र हो जाता है, ठीक है। ज्ञा तक तो आप जानते हो, श र श्र हो जाता है। ये हो जाता है अन्य वर्ण। अन्य वर्ण में कितने हो गए? सिर्फ दो। अन्य वर्ण में कितने हो गए? दो। एक हो गया अड़ा और एक हो गया ढ। तो आपको याद करना, अगर मैं पूछूंगी अन्य वर्ण कितने हैं तो आपको बोलना पड़ेगा ढ और अड़ा, ठीक है। अड़ा और ढ, ये दो अन्य वर्ण है, यानी कि अन्य है, अलग सा है, ठीक है। बाकी आप ज्ञा तक जानते हो तो ज्ञा तक अक्षा तरह ज्ञान, और ये हो गया आपके स्र, स र, यानी कि श और र मिलके बना है श्र, तो ये आपके क्या हो गए? संयुक्ताक्षर वर्ड, ठीक है। अगर एग्जाम में मैं पूछूंगी आपके आ, या तो व्यंजन में डाल के मैं पूछूंगी या फिर स्वर में डाल के पूछूंगी कि संयुक्ताक्षर वर्ड कौन सा है, तो आपको पता होना चाहिए कि अक्षा त्र ज्ञान आपके क्या है? संयुक्ताक्षर वर्ड है। समझ में आ गया? और अस्र भी है, ठीक है। अन्य वर्ण में कौन सा आ गया आपको? अड़ा और ढ। याद हो गया बच्चों? तो अभी हम लोग इसी से M.C.Q क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। मैं इसीलिए आपको स्टार्टिंग में पढ़ा रही हूँ हिंदी वर्णमाला। अगर आपको याद नहीं है तो कई बार आप इसको पढ़ो कि स्वर कहाँ से कहाँ तक है और व्यंजन आपके कहाँ से कहाँ तक आ रहे हैं, ठीक है। ये व्यंजन यहाँ तक हा तक आ गए, संयुक्ताक्षर आपके यहाँ से स्र तक हो गए और अन्य वर्ण आपके अड़ा और ढा हो गए, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन देखें।
ठीक है, अब आपको देखती हूँ कि यहाँ पर क्या है। फर्स्ट में आपको यहाँ पर मैंने रिवीजन लिखा है, M.C.Q क्वेश्चन दिया है मैंने, ठीक है, और आपको कॉर्नर में सी डब्ल्यू लगानी है। सी डब्ल्यू में आपको आज की डेट लगानी है two five twenty five eight और ट्वेंटी ट्वेंटी, ये आज आपके डेट है। ठीक है, अब यहाँ आप कुछ क्वेश्चन देखोगे जो अभी आप वर्णमाला पढ़े हो उसी से रिलेटेड मैंने यहाँ पे क्वेश्चन बनाया है। ठीक है, एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन आपको आ सकते हैं, तो बच्चों पहले से ही आप अवेयर रहो। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो हम लोग पहला क्वेश्चन देखें। इनमें से कौन सा स्वर है? स्वर यानी कि आ से आह तक। अब आपको पता है कि आ से आह तक ही स्वर है, अब आपको पहचानना है। ठीक है, इनमें से कौन सा स्वर है? तो ये ए नंबर में क्या आपके अ है, आ से आह तक है? नहीं। बी नंबर में आ से आह तक है? नहीं। सी नंबर में आ से आह तक है, ग में आ मिल गया, आ से आम। ठीक है, और डी नंबर में ग है, तो ये अ से आह तक नहीं है इसमें, ना तो अ से अनार है, ना तो आ से आम, छोटी से इमली, बड़ी से ईख, छोटा ओ से उल्लू, बड़ा ओ से ऊन, री से ऋषि, ए से एड़ी, ए से ऐनक, ठीक है, ओ से ओखली, औ से औरत, अंग से अंगूर, आ से कुछ नहीं। तो यहाँ पर ये तीनों ही नहीं है, मुझको आ से आम मिल गया। ठीक है, तो स्वर आपके वही थे, स्वर क्या हो गया आपके, आ से लेकर के आह तक। ठीक है, तो आपके ये स्वर हो गए, तो आपके सी नंबर में आ है। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में हो सकता है, तो आएंगे ही आएंगे। ठीक है, तो आप पहले से ही तैयार रहो। ठीक है, समझ में आ गया कि स्वर कौन सा है इसमें। तो ये क क्या है, व्यंजन है, ख भी व्यंजन है, ये स्वर है, ग भी व्यंजन है। ठीक है, अभी आप देखे हो, मैं आपको दिखा दूं ऑप्शन के साथ। आप देखो यहाँ पर अ आपके क्या है, स्वर है, और क ख ग क्या है, आपके व्यंजन में है। ठीक है, यही ऑप्शन दिया है, क ख और ग क्या थे आपके, व्यंजन थे। ठीक है बच्चों, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखें। सेकेंड नंबर क्वेश्चन में है, इनमें से कौन सा व्यंजन है। अब व्यंजन पूछ रहा है जो कॉन्स्टेंट्स हैं, ठीक है आपके, तो व्यंजन में कौन सा है आपके। अब यहाँ पर क्या दिया है, ए में आ दिया है, बी में बड़ी ई, सी में बड़ा उ और डी में क। अब व्यंजन पूछ रहे हैं, यानी कि क से लेकर के ज्ञा तक जो आपके व्यंजन है, ठीक है, संयुक्ताक्षर शब्द मिला करके जो भी आपके व्यंजन है आपको वो पूछ रहे हैं। ठीक है, अब वहां पर व्यंजन कौन सा है, ये आ से अ से आहा तक आपको पता है कि वो स्वर है, तो ये आ है आम, बड़ी से एक, ठीक है, ये भी आपके स्वर हैं, बड़ा ओ से ऊन, ये भी आपके स्वर हैं, क से कबूतर, क से जहां शुरू होता है क ख ग घ अंगा च छ ज झ इया, ये आपके व्यंजन है। तो व्यंजन को आपको क्या करना है, टिक करनी है, ये मैं आपको बता दे रही हूँ।
ठीक है, आपको समझ में आ जाएगा। नहीं आएगा तो आपके पास पेज नंबर नाइन में सहज हिंदी में आपका चार्ट बना हुआ है और मेरी पिछली वीडियो में भी आपको पूरा स्वर और व्यंजन अच्छी तरह से बताया गया है, तो आप अच्छी तरह से उस वीडियो को आप देख सकते हो। ठीक है, थर्ड नंबर क्वेश्चन देखें। अब क्या था थर्ड नंबर क्वेश्चन में, इनमें से कौन सा संयुक्त संयुक्त व्यंजन है। अब संयुक्त व्यंजन मतलब कि मिला हुआ, जो मैं आपको बताई थी, कौन कौन सा संयुक्त व्यंजन बताई थी आपको याद है? अक्षर, त्र, ज्ञान और स्र में बताई थी। ठीक है, अक्षर, ज्ञान और स्र में बताई थी। तो ये च है, ये संयुक्त व्यंजन नहीं है, ये व्यंजन है। छ क्या है? व्यंजन है। ज आपके व्यंजन है। अक्षर आपके किससे बना है? क से और श से बना है। ठीक है, ये संयुक्त व्यंजन है। यहाँ पर आप देखो संयुक्त अक्षर है ना, तो ये छ, त्र, ज्ञान, स्र, ये संयुक्त व्यंजन है, यानी कि वन टू थ्री फोर ही आपके संयुक्त व्यंजन है। ठीक है, तो एग्जाम के क्वेश्चन में भी इस तरह के आ सकते हैं, अन्य क्वेश्चन ऐसा है। ठीक है, आप देख लिए बच्चों, तो इसीलिए इसी से रिलेटेड मैंने क्वेश्चन बनाया है कि संयुक्त व्यंजन कौन सा है? च है नहीं, छ है नहीं, ज है नहीं, कौन सा है ये? अच्छा है, तो आपको इसको टिक करनी है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? अब क्या है आपको, ई से पहले आता है। अब इस तरह का क्वेश्चन भी आ सकता है, सिर्फ मैथ्स के नहीं है आपके, आफ्टर और बिफोर जो आप पढ़ रहे थे, आफ्टर बिफोर पढ़ रहे थे, ये आपके हिंदी में भी आफ्टर और बिफोर है, यानी कि ई से पहले कौन आता है, ई के बाद कौन सा आता है। ठीक है बच्चों, तो अब आपको बोलना है छोटी ई से पहले कौन सा आता है। आप बोलो छोटा बड़ा छोटी ई, यानी छोटी ई से पहले कौन सा बड़ा आया? बड़ा आ। छोटा आ बड़ा आ, तब छोटी ई आया। नहीं आता है तो आप अपने से फिर से आप ये वाली बुक रख सकते हो। ठीक है, अब आप देखो छोटा आ बड़ा आ छोटी ई, तो जस्ट छोटी ई से पहले कौन सा आ गया मुझको? बड़ा आ। तो आपके आंसर कौन सा होना चाहिए? बड़ा आ। क्वेश्चन क्या पूछा था? छोटी ई से पहले कौन सा आता है। बाद बोलेंगे तो आगे देख, देखूंगी और पहले बोलूंगी तो ये पीछे की ओर देखना पड़ेगा। समझ में आया? अगर पहले बोलूंगी तो पीछे जस्ट पीछे देखना पड़ेगा और आगे अगर आफ्टर यानी कि बाद में पूछूंगी तो आगे आपको देखना पड़ेगा। समझ में आया? तो छोटी ई से पहले पूछा गया था, जस्ट पहले, तो क्या है आपको? बड़ा आ है। ठीक है, तो आपको क्या देखना है, छोटी से पहले कौन सा आता है। अब आपको आंसर क्या दिया हुआ है ऑप्शन में, ए नंबर में छोटा आ, बी नंबर में बड़ा आ, सी नंबर में छोटा ऊ और डी नंबर में बड़ी ई। तो आपने देखा था कौन सा आया था? बड़ा आ आया था ना, तो बड़ा आ को आपको टिक कर देनी है। नेक्स्ट फाइव नंबर से मैं क्वेश्चन रीड कर दे रही हूं जो कि आपके होमवर्क हैं। Two five twenty five eight twenty twenty. ठीक है, यहाँ से आपके होमवर्क है। ठीक है बच्चों, तो मैं फाइव नंबर से यहाँ से फाइव नंबर से आपके मैं टिक मार दे रही हूँ, यहाँ से आपके होमवर्क है। तो मैं क्वेश्चन रीड कर दे रही हूँ, अब आपको पढ़ना है। ठीक है बच्चों, तो आप नहीं याद होता है तो आप जल्दी जल्दी प फ ब भ क ख ग घ बोलना शुरू करोगे तो आपको याद हो जाएगा। मैं रीड कर दूं क्वेश्चन नंबर फाइव। फ से पहले कौन सा आता है, यानी कि उससे पहले देखना है जो आप पहले लिख चुके हो, और बाद में आएगा तो बाद वाला आप देखना है। ठीक है, तो फ से पहले कौन सा आता है, तो यानी प फ ब वाली लाइन में है। ठीक है, तो फ से फल जो होता है उससे पहले देखो कि क्या आता है। ठीक है, आपको ये लिखना है। आपके ऑप्शन क्या क्या है, क नंबर में प है, ख नंबर में ब है, ग नंबर में भ है और घ नंबर में आपको माँ का ऑप्शन है। जो भी आंसर आपको टिक करना है, फिर यहाँ पर आपको लिखनी भी है। ठीक है, जैसे आपके पहले वाले क्वेश्चन में क्या आया था, आ आया था, कौन सा, तो यहाँ पर आपको आ करके लिखनी पड़ेगी। ये नहीं कि पहले से लिख लो उसके बाद आप यहाँ पर टिक करना, ऐसे नहीं, पहले टिक करना है फिर आपको आंसर उसके तुरंत लिखनी है। ठीक है, फाइव नंबर के क्वेश्चन मैंने रीड कर दिया है। सिक्स नंबर के क्वेश्चन आपके क्या है, था के बाद आता है। अब था के बाद, अब बाद वाला देखना है, पहले नहीं देखना है, यानी आगे वाला। अब जैसे लिखोगे ता, ता के बाद था, फिर द, वैसे आपको नंबर देखना है। तो उसके बाद कौन सा आता है, ठीक है, आप नहीं याद होता है तो आप सहज हिंदी रचना के नाइन चैप्टर आप ओपन करोगे, नाइन पेज नंबर, तो आपको वहां पर मिल जाएंगे। आप आराम से उसको इजीली पढ़ सकते हो, लेकिन उसको बाय हार्ट कर लेना है ताकि एग्जाम के क्वेश्चन आप तुरंत बना सको। ठीक है बच्चों, इसीलिए आपको आज से लेकर के पूरा ज्ञा तक, यानी कि स्वर और व्यंजन पूरी वर्णमाला अच्छी तरह से बाय हार्ट लर्न करनी है। ठीक है बच्चों, अब था के बाद कौन सा आता है, ऑप्शन देखें हम लोग। आपके ऑप्शन क्या क्या है, आपको ए नंबर में त है, बी नंबर में द, सी नंबर में ध और डी नंबर में न है। ठीक है, सेवन नंबर के क्वेश्चन है च के बाद, अब च के बाद देखना है। ठीक है, च के बाद आपको आता है, कौन सा आता है, तो ए नंबर में क्या है छ, बी नंबर में ज, सी नंबर में झ और डी नंबर में त। तो आपको पता है च, छ, ज, झ, इया, तो आप मुंह से बोलोगे तो आपको याद हो जाएगा कि च के बाद कौन सा आता है। यहाँ पे जो भी ऑप्शन होगा उसको टिक करने के बाद यहाँ पे लिखना है। ठीक है, समझ में आया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखें, यहाँ पर भी आपको एच डब्ल्यू दिया गया है, यहाँ पर भी आपको डेट लगानी है two five twenty five eight twenty twenty. बेटा आपको सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं क्योंकि इन्हीं में से कोई भी रिवीजन में क्वेश्चन आ सकता है। तो अगर आप इस तरह के क्वेश्चन नहीं बनाओगे, अगर आप अभी से नहीं पढ़ोगे तो फिर एग्जाम के क्वेश्चन में आप फंस जाओगे। ठीक है, फिर आपको आएंगे बड़े बड़े जीरो। ठीक है, तो जीरो अच्छा लगेगा नहीं ना, तो उसके लिए आपको खूब मेहनत करनी है। एट नंबर का क्वेश्चन हम लोग देखें, इनमें से कौन सा आ की मात्रा शब्द है? अब आ की मात्रा, आ का मात्रा आपको पता है, ये वाले डंडा होता है जिसमें आप मुंह खोलते हो, ठीक है। अब ये मात्रा आपको यहाँ पर बनी हुई है ऑलरेडी आ में, तो जो भी आ की मात्रा कहीं पर लिखा होगा आपको उसको टिक करनी है। समझ में आया? मैं क्वेश्चन पढ़ दे रही हूं लेकिन बनानी आपको है। ए नंबर में है माला, जिसमें मुंह खोल के पढ़ते हो वो है आ का मात्रा, मैं आपको बताई थी अच्छी तरह से, है ना। तो ए नंबर का ऑप्शन में क्या है? माला, तो आ का मात्रा दिख रहा है इसमें, अगर दिख रहा है तो आपको टिक करना है। बी नंबर में दा पे छोटी की मात्रा और ना है दिन, इसमें आ का मात्रा है, है तो टिक करना, नहीं है तो मत करना टिक। सी में खा में बड़ी की मात्रा और रा है, ठीक है। आपको सबकी मात्रा पता है ना, कौन किसकी मात्रा है। और डी क्या है? इनमें से कोई नहीं, तो ऐसा नहीं है कि इनमें से नहीं है, इनके में से है कोई मात्रा है जो कि आ की मात्रा है, ठीक है। जो भी मात्रा आ से बोलते हो, ठीक है, उसको आपको टिक करनी है, ठीक है। नाइन नंबर के क्वेश्चन है आपके, इनमें से कौन सा छोटी ई की मात्रा। अब छोटी की मात्रा मैं यहां बता दे रही हूं आपको बाहर से होती है, यानी कि इस लेफ्ट हैंड से होती है ऐसे, ठीक है। मैंने यहाँ पे बता दिया, एक हिंट दे दिया, आप सोचो कि छोटी ई की मात्रा कौन सी है। अब इसमें से आपको जो छोटी ई की दिखाई देगी आपको उसको टिक करना है, तो आपको ये लर्न करना पड़ेगा कि कौन किसकी मात्रा है, ठीक है। तो ए नंबर के ऑप्शन में क्या है? हा में आ का मात्रा था, हाथ। बी नंबर में क्या है? हा में छोटी ई की मात्रा रहना, हिरन, जिसको बहुत फास्ट बोलते हो वो छोटी ई की मात्रा, जिसको बहुत लंबा उच्चारण करते हो वो बड़ी ई की मात्रा है, ठीक है। सी में है ना, दा में बड़ी की मात्रा, नदी, ये है हिरन, ये है नदी, लंबा बोल रहे हो यानी कि बड़ी ई है। डी में कौन सा? इनमें से कोई नहीं, नहीं इनके में से आंसर है। अब आपको चूज करनी है कि आंसर कौन सा है आपके, ठीक है। टेन नंबर क्वेश्चन देखें हम लोग, इनमें से कौन सा बड़ी की मात्रा है। अब बड़ी की मात्रा का साइन मैं नहीं बताऊंगी, अब आपको करना है क्योंकि मैंने आ का बता दिया, छोटी की बता दिया, बड़ी की आपको समझना है कि बड़ी की मात्रा अंदर से होती है कि बाहर से होती है, ठीक है। तो इनमें से कौन सा बड़ी की मात्रा का शब्द है। अब झा में बड़ी की मात्रा झील, झील, जिसको आप लंबा भी बोलते हो और आपके राइट हैंड से आप लिखते हो तो ऐसे करते हो, ठीक है। तो बड़ी की मात्रा ढूंढनी है। तो ए में क्या है? झा में बड़ी की मात्रा ल, झील। ब में क्या है? सा में छोटी की मात्रा र, सिर, इसको बहुत फास्ट बोलते हो, इसको झील बोलते हो, झील। ये क्या है? सिर। सी नंबर में क्या है आपके? ग म ला में आ का मात्रा गमला, मुंह खोल रहे हो, रोटी अंदर जा रही है आपके, कुछ ना कुछ आपके मुंह पे जा रहा है, यानी कि वो आ की मात्रा है, गमला। डी नंबर में क्या है?
इनमें से कोई नहीं, तो इनके में आंसर है, इसीलिए इनमें से कोई नहीं का ऑप्शन आप मत डालिएगा। ठीक है, इलेवन नंबर क्वेश्चन पढ़ूं जो कि आपका यहाँ तक आपको बनानी है होमवर्क में। इलेवन नंबर के क्वेश्चन में है दवात। ये क्या है? दवात। अब यहाँ पर आपको कौन सा मात्रा लगा है? छोटा तो होता नहीं है, जिसमें बिना मात्रा के होते हैं वो छोटा आ से शुरू होते हैं, आ से शुरू होते हैं, छोटी ई बड़ी ई तक मैं पढ़ाई हूँ, तो तीन मात्रा के ही से क्वेश्चन बना हुआ है। तब आपको पहचानना है कि इसमें जो आकार का मात्रा है वो आ में आता है कि छोटी ई में आता है कि बड़ी ई में आता है। ठीक है, अब दिए गए शब्द में कौन सा मात्रा है आपको पहचानना है। ठीक है, तो आकार देखोगे तो वही आकार को इसमें ढूंढनी है। ए में क्या है आपके आ, बी में क्या है छोटी ई, सी में बड़ी ई और डी में छोटा ओ। तो जो भी दवात में जो भी आपको मात्रा आती है आपको उसको टिक करनी है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में आ सकते हैं बच्चों। टोटल इलेवन आपके होमवर्क हैं, तो आपको अच्छी तरह से ये होमवर्क करनी है। कहाँ से होमवर्क करनी है आपको? फाइव नंबर के क्वेश्चन से आपको होमवर्क करनी है। ठीक है, ये आपके फाइव नंबर के क्वेश्चन हैं, तो फाइव नंबर के क्वेश्चन फाइव सिक्स सेवन, ठीक है, ये एट नाइन टेन और ये इलेवन, ये आपको करनी है पूरी। ठीक है, सी डब्ल्यू में आपको क्या करना है, रिवीजन M.C.Q क्वेश्चन के साथ, डेट के साथ आपको question number one, question number two, question number three और क्वेश्चन नंबर आपको फोर जो कि मैंने कर दिया है। ठीक है, उसके ऑप्शन आपके कुछ यहाँ पर है। ठीक है, फोर नंबर क्वेश्चन के, तो आपको इसको अच्छी तरह से सी डब्ल्यू लगा करके, एच डब्ल्यू लगा करके आपको करनी है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए हम लोग इतने ही पढ़ते हैं, क्योंकि आपके सारे हिंदी के आपके सिलेबस रिवीजन सब ओवर हो चुके हैं। अब हम लोग कुछ वीडियो के साथ हम लोग पढ़ेंगे जैसे एग्जाम में आपके क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, वो आपके एग्जाम के क्वेश्चन नहीं है, आपको उस तरह का तरीका बताया जा रहा है, पैटर्न दिया जा रहा है कि कैसे आपको एग्जाम में आप एग्जाम में ऑनलाइन एग्जाम आप दोगे। ठीक है, ताकि आपको एग्जाम में किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम ना हो। ठीक है बच्चों, तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं कुछ नए वीडियो के साथ। ओके बच्चों, bye bye and take care.